हरे कृष्णा, राधे राधे, सभी ठाकुर भक्तों को मैं प्रणाम। कैसे आप सब लोग? I hope कि सब लोग अच्छे होंगे। आज हम लोग बाल गोपाल के लिए बहुत ही सुंदर सी बिना क्रोशिया निटिंग की जो विंटर पोशाक है वूलन से बनाई, वो आज देखने वाले हैं। बहुत ही सिंपल वे में मैंने ये पोशाक बना के तैयार करी है और इसके अंदर जितने भी फूल पत्ती आपको दिख रहे हैं, सारे मैंने बिना क्रोशिया या बिना नीटिंग के बनाए हैं। तो तरीका मैंने वीडियो में बताया है, तो आप चलिए देखते हैं हमने इसको कैसे बना के रेडी करा है। तो सबसे पहले हमें लेना है एक अस्तर। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा कड़क टाइप का कॉटन का अस्तर इस्तेमाल करा है। अगर आपके पास ऐसा नहीं है तो आप कोई भी नॉर्मल अस्तर का इस्तेमाल कर सकते हैं। टोटल 11 इंच डायमीटर में मैंने इसको कट किया है और टोटल इसको ऐसे अच्छी तरीके से मोड़ के मैंने इसके बीच में से एक सर्कल छोटा सा कट किया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे तैयार सर्कल कमर का काम करेगा और सर्कल के बीच में से एक स्ट्रेट कट भी लगाया है। तो यहाँ पे मैंने टोटल चार कलर के धागे लिए, एक ऑफ वाइट, पर्पल, पीच और ग्रीन कलर के। तो तीन ये तो फ्लावर में यूज होएँगे और बाकी के जो है वो ऑफ वाइट जो मेन पोशाक में काम करेगा वो होएगा। तो अगर आपके पास ऑफ वाइट नहीं है, आप प्योर वाइट भी लेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। तो वो मैं एक चोटी बना के बता रहा हूँ ऑफ वाइट की। तो टोटल पाँच थ्रेड्स की हमें चोटी बनानी है। तो टोटल पंद्रह इंच का मैंने एक धागा कट किया है। तो इस टाइप से मैंने चार ले लिए और अभी मुझे और एक लेना है पांचवा। तो पांच धागे ऐसे लेके एक हम थ्रेड बना लेंगे चोटी का और ऐसे हमें तीन और कट करने हैं। तो टोटल हमको पंद्रह थ्रेड्स की ऐसी चोटी बना लेनी। तो टोटल तीन थ्रेड्स है पाँच पाँच के बंडल के। तो इसको हमें इकट्ठा ऐसा रख के हमको इसको नॉट लगाना है। तो इसकी आपको बहुत लंबी चोटी बनानी है। तो यहाँ पे मैं बना रहा हूँ चोटी। तो जितनी आपको पॉसिबल है उतनी लंबी चोटी बनाइए, मतलब कि ये आपको लंबाई में ज़्यादा चाहिए, जो जैसे आपको वर्क में लगेगी उस हिसाब से आप बना के भी लगाएंगे तो भी चलेगा। अभी मैं फूल बनाने के लिए यहाँ पे जो जो चोटी ले रहा हूँ, तो टोटल चौदह इंच का मैंने यहाँ पे लिया है और टोटल चार थ्रेड्स लूँगा मैं लंबाई में। और इन चारों को इकट्ठा करके मैं सेम प्रोसेस को फॉलो करते हुए यहाँ पे ऊपर साइड में सबसे पहले तो टोटल मेरे बारह थ्रेड्स है ये, और ऊपर साइड में मुझे ऐसे नॉट लगा ली। तो दो प्रकार की चोटियां मैंने इसके अंदर इस्तेमाल करी है, इस वजह से मैं शुरू में ही आपको दिखा रहा हूँ। एक तो मैंने करी है पाँच थ्रेड्स की यानी टोटल पंद्रह थ्रेड्स की, और एक मैंने करी है चार थ्रेड्स की यानी कि टोटल बारह थ्रेड्स की। तो ये जो चार थ्रेड्स की है उसकी मैं अभी चोटी बना रहा हूँ। तो एकदम ढीली ढीली चोटी हमको गूंथनी है सभी में, तो जिससे कि हमारा वर्क जो है काफ़ी अच्छे से बन के तैयार होगा। अगर आप टाइट गूंथेंगे तो बहुत ही ज़्यादा वो टाइट वर्क होएगा। तो ये आपको इस टाइप से ऐसे ट्रायंगल बनाते हुए ऐसे धागे से, रील के धागे से ही मैं यहाँ पे नॉट लगा रहा हूँ, क्योंकि वूलन के धागे में उतनी अच्छी ग्रिप नहीं पकड़ता है। तो चोटियाँ हमारी बन के तैयार हैं। अभी हमको इसको इसके ऊपर लपेटते जाना है। तो ऑफ़ वाइट कलर सबसे पहले मैं ले रहा हूँ पाँच थ्रेड्स का, यानी कि पंद्रह थ्रेड्स का। हमें इस टाइप से कॉर्नर पे ऐसे मोड़ते हुए यहाँ पे हमें सिलाई लगाते जाना है। तो एक एक करके रिवर्स स्टिच मैं लगा रहा हूँ। तो इस टाइप से सबसे पहले तो हम शुरू में लेंगे और फिर जो सामने साइड से थोड़ा सा पीछे साइड में लेके एक टाका लगा देंगे इस टाइप से। आप नॉर्मल स्टिच भी लगा सकते हैं, जैसे आपके समझ में पड़े उस टाइप से आप स्टिच लगाइए। मैं यहाँ पे रिवर्स स्टिच लगा रहा हूँ। सबसे पहले तो हम ऐसे पीछे से लेंगे आगे बढ़ते हुए और यहाँ पे पीछे डालते हुए एक छोटा सा टाका लगा देंगे। फिर से हमें ऐसे ही सेम प्रोसेस को फॉलो करना है, पूरा इसको राउंड को कंप्लीट कर देना है। तो ऐसे टोटल जो है सात मैंने जो है आप देख सकते हैं, सात लेयर्स का मैंने अटैच किया है। तो ये इतना बन के तो तैयार है। अभी मैं आपको अगले प्रोसेस में सब कुछ बताऊँगा, मतलब कि कलर कैसे मिक्स करना है, फिर हमको लास्ट में चोटी कैसे कट करनी है और साथ ही में दो चोटियों को कैसे एक दूसरे के साथ अटैच करना है, ठीक है। तो सबसे पहले तो यहाँ पे मुझे ये चोटी मैंने पर्पल कलर की मैं ले रहा हूँ एज अ बॉर्डर देते हुए। तो दो लेयर्स मैं और लूँगा तो टोटल नौ लेयर्स की हमारी ये पोशाक बन के तैयार होएगी। तो जैसे शुरू में हम फोल्ड करके लेते हैं उसी टाइप से हमको यहाँ पे सिलाई लगाना है इस टाइप से। तो सिलाई लगाने के बाद में यहाँ पे आप देख सकते हैं एकदम हल्का सा ऑफ वाइट को लेते हुए हमें इस टाइप से एक टाका लगा देना है, ठीक है। मतलब कि ऑफ वाइट को हम हल्का हल्का ही लेंगे और इसके अंदर जो पर्पल कलर का जो भी थ्रेड आप ले रहे हैं उस हिसाब से है। मैंने थ्रेड यहाँ पे पर्पल कलर का लिया है, तो आप देख सकते हैं एकदम हल्का सा मैंने ऑफ वाइट से ऐसे निकाला सुई में से, एकदम हल्के से आपको निकालना है, ज़्यादा इसके अंदर कुछ मेहनत वाला काम नहीं है। और फिर आपको इसके अंदर जो है पर्पल के वाले के अंदर में अच्छे से आपको इसको सिल देना है। ऐसे ही मैं और एक दो बार आपको बताता हूँ जो कैसे हमें करना है। तो आप टाका देख सकते हैं, हमारा थ्रेड जो है मैच हो रहा है, यानी कि मिक्स हो रहा है और ज़्यादा मतलब कि टाका दिखाई भी नहीं पड़ रहा है, ठीक है। तो इस टाइप से आपको लेना है, एकदम हल्का ऑफ वाइट में एक दो धागे ही आपको इसके ये करने हैं और बाकी के आपको जो है पर्पल कलर में से स्टिच करते जाना है। तो वो नीचे का अस्तर लेने का पर्पज यही है कि आपका जो ड्रेस बना रहे हैं आपकी वो एकदम ऐसे जैसे हम ड्रेस में बुकरम लगाते हैं उसी टाइप से ये थोड़ा सा ऐसे स्टेडी रहे, वही हमारा ये पर्पज है। तो इस टाइप से हमको इसको पूरा ले लेना है, ठीक है। तो पूरे इसके अंदर हमको ऐसे ही अटैच कर देना है और लास्ट में हमें कट करने का मैं आपको प्रोसेस बताता हूँ, ठीक है।
तो अभी हमारा ये लास्ट तक तो अटैच हो गया। अभी यहाँ पे हमारा जो एक्स्ट्रा थ्रेड बचता है, यानी कि एक्स्ट्रा चोटी बचती है, उसको हमें कट करके कैसे अटैच करना है वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो हमको क्या करना है, धागा लेना है। धागे को थोड़ा सा हल्का सा इसके ऊपर जो है लपेट देना है, ठीक है। तो धागे को जैसे आप यहाँ पे थोड़ा सा लपेटेंगे तो जो एक्स्ट्रा की चोटी है उसको आपको पहले कट करना है। तो यहाँ से मैंने एक्स्ट्रा वाली चोटी को कट कर दिया, इसको रख देंगे साइड में और फिर इसको अच्छे से लपेट के जो हमने नॉट बांधी थी शुरू में, ऐसे ट्रायंगल लेते हुए पूरे हमें नॉट लगा देनी है। नॉट लगाने के बाद इस कपड़े को हमें जो मोड़ के धागे को, चोटी को यहाँ पे हमें टाके लगा देने हैं। जैसे हमने शुरुआत करी थी वैसे ही आखिर में हमको इसको मोड़ के यहाँ पे गांठ लगा देनी है। तो इस टाइप से हमारा जो है वो ड्रेस का जो ये टोटल है कि मैंने थोड़के में मतलब आपको कम से कम समय में समझाने की कोशिश करी है। अभी मैं यहाँ पे और एक लेयर लगाऊंगा। अभी आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा एक्स्ट्रा फैब्रिक कहीं से अनइवन फैब्रिक दिख रहा है आपको। तो अभी हमको, क्योंकि ये टाकों में कैसे होता है ना, कहीं कहीं से फैब्रिक खिंच जाता है, तो जिसकी वजह से हमारा कई जगह पे एक्स्ट्रा, कई जगह पे कम लगता है। तो यहाँ पे हमको क्या करना है कि हमको कातरी से यानी कि कैंची से इसको पूरा ऐसे कट कर देना है, एक्स्ट्रा वाले को थोड़ा सा छोड़ते हुए, और जो छुटा हुआ फैब्रिक है इसको हमको ऐसे मोड़ते हुए फिनिशिंग के साथ में दूसरी चोटी को ऐसे इसके ऊपर रखते हुए मोड़ते हुए इस टाइप से आप देख सकते हैं कैसे मैं रख रहा हूँ। और आपको इसको सेम उसी प्रोसेस में जैसे हम मैच करते हुए दोनों को मिक्स करते हुए हमको इसको टोटल इसको पूरी चोटी को अटैच करना है। तो हमारा ये जो बेस है वो बन के रेडी हो जाएगा, जो पोशाक का वुलन की, तो मेन बेस जो है हमारा बन के रेडी है। अभी हमें इसके ऊपर चोली अटैच करनी है। चोली के लिए मैंने यहाँ पे पाँच इंच लंबाई में चोटियाँ कट की है। तो जो चार धागों वाली, जो बारह धागों वाली चोटी थी वही मैं ले रहा हूँ। टोटल पाँच इंच इसकी टोटल लंबाई में है। तो आप देख सकते हैं पाँच इंच लंबाई का है। तो हमको क्या करना है, इन चोटियों को, ये देखिए पाँच इंच लंबाई का है, हमको ये तीन चोटियाँ लेनी है और तीन, आप चाहे तो चार भी ले सकते हैं या फिर तीन भी ले सकते हैं, आपकी मर्जी के ऊपर डिपेंड है। तो इसको हमको ऐसे एक दूसरे के साथ में ऐसे जो है स्टिच करते जाना है। तो आप देख सकते हैं हम कैसे इसको स्टिच कर रहे हैं। तो इसी तरीके से हमको तीनों चोटियों को एक दूसरे के साथ अटैच करके एक स्ट्रिप बना लेनी है पाँच इंच की, ठीक है। तो बहुत इजी प्रोसेस है, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। अगर आप एक बार इसमें दिमाग लगाएंगे तो आपको ये बहुत इजी आएगा। क्रोशिया से तो इजी है, मतलब थोड़ा सा क्रोशिया में थोड़ा ज़्यादा दिमाग लगाना होता है, इसमें थोड़ा सा कम <laughs> दिमाग लगाना होता है। तो टोटल ये हमने जोड़ दी, ये ये एक और ये एक हमारा टोटल कंप्लीट है। अभी हमें यहाँ पे क्या करना है, इस टाइप से हमारे धागे को मैंने कट नहीं किया है, सेम धागे के साथ में ही कंटिन्यू कर रहा हूँ। सुई को थोड़ा मोटा ले, क्योंकि उलन धागा जो है वो छोटी सुई में पिरोने में हार्ड जाता है तो बड़ी सुई इस्तेमाल करेंगे तो अच्छा जाएगा। तो ये स्ट्रिप को सबसे पहले तो हम यहाँ पे अटैच करेंगे इस टाइप से। तो शुरुआत करते हुए मैं मैं यहाँ पे भी रिवर्स स्टिच लगा रहा हूँ और यहाँ के जो टाके मैं लगाऊँगा थोड़े टाइट टाके लगाऊँगा जिससे कि हमारा कहीं से छूटे नहीं। और फिर यहाँ पे इसको सेम जैसे हम ड्रेस में चोली को अटैच करते हैं उसी टाइप से हमें यहाँ पे वी बनाते हुए इसको भी अटैच कर देना है। तो टोटल हमारा मेरे कहने का इंटेंशन यही है कि नॉर्मल जैसे हम पोशाक सिलते हैं उसी टाइप से है, बट सारा काम हमने हाथों से किया हुआ है। आप चाहे तो इसको सिलाई मशीन पे भी सिल सकते हैं, ये अभी टोटल ऑप्शनल है, आपके ऊपर डिपेंड करता है आपके पास अवेलेबिलिटी के हिसाब से। तो ऐसे हमें दोनों को अटैच कर देना है, मैंने अटैच कर दिया है और साथ ही साथ में आप देख सकते हैं हमारा ये बेस बनके तैयार है। अभी मुझे इसके ऊपर जो फ्लावर्स बनाने हैं वो अटैच बनाने हैं और अटैच करने हैं। तो टोटल यहाँ पे एक तो मैंने पर्पल कलर की ये तो बच गई थी जो हमारे क्राफ्टिंग में से 10 इंच की लाइन है और 10 10 इंच के और दो मुझे पीच कलर के लेने हैं। तो अगर आपके पास पीच कलर नहीं है तो आप कोई भी पिंक कलर इस्तेमाल भी कर सकते हैं। कोई भी कॉम्बिनेशन के साथ में टोटल 10 इंच की आपको तीन चोटियाँ बना लेनी है। तो यहाँ पे मैं फेविबॉन्ड का इस्तेमाल कर रहा हूँ, अगर आपके पास फेविबॉन्ड नहीं है तो ग्लूगन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अभी यहाँ पे हमको क्या करना है, इसको हल्का सा ऐसे मोड़ देंगे नीचे साइड में इसके एंड को, और इसको एकदम चकली बनाते हैं ना जैसे हम लोग गोल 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 गोल, तो ऐसे ही इसको गोल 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 घुमा देना है। तो इसका एक फ्लावर टाइप से बन जाएगा, गुलाब के फ्लावर जैसा। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा लगता है ये जब बन के। यहाँ पे एंड में हमको फेविबॉन्ड लगाना है और इसको नीचे साइड में ऐसे दबा देना है। तो देख सकते हैं आप कितना प्यारा लग रहा है। ये इजी भी बहुत ज़्यादा है, ज़्यादा ग्लू भी इसके अंदर लगाने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो इस टाइप से आपको और दो फ्लावर्स जो है वो बना के रेडी कर लेने हैं। तो यहाँ पे टोटल मेरे तीनों फ्लावर्स रेडी हो गए हैं और इसके अंदर ग्लू लगेगा, इस वजह से मैंने हल्का सा ही ग्लू लगाया।
पत्तियों की शेप बनाने के लिए हमने चार इंच की जो हमने चार थ्रेड्स वाली बारह थ्रेड की चोटी बनाई थी वही हम लेंगे और इसके ऐसे मोड़ के बीच में फेविबॉन्ड लगा के इसको हल्के से ऐसे चिपका देंगे। तो बहुत ही इजीली ये चिपक जाएगा और हमारी पत्ते बन के भी रेडी है। तो आपको इसको थोड़ा सा ऐसे होल्ड करके रखना पड़ेगा, तो ये पाँच दस सेकंड में ऐसे सूख जाता है, तो ये अटैच हो जाता है, ठीक है। तो इस टाइप से हमें पत्तियाँ बना के पूरी रेडी करनी है। तो एक एक पत्ती और फ्लावर को अटैच करेंगे। चार पत्तियाँ और तीन फ्लावर बनाए हैं, तो टोटल एक, एक पत्ती को हम लोग इस टाइप से ऐसे रखेंगे और उसके साइड से एक को दूसरा ऐसे रखेंगे, ठीक है। तो पूरा ये ऑफ वाइट पे ही मैं काम कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं।
सेम हमको इसको भी इसी टाइप से रखना है ये साइड में। तो अभी आपको ये थोड़ा सा तितली जैसा दिख रहा हो ग्रीन कलर की, वैसे हमको बनाना है। फिर एक पर्पल कलर का जो हमने बनाया था वो ए साइड में रखना है और नीचे साइड में दो हमें पीच कलर के रखने हैं। तो जिससे कि ये कॉम्बिनेशन जो है बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बन के तैयार होता है। देखिए आप बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है ना। तो इसको हमको आप चाहे तो रेड फ्लावर्स भी पूरे बना के इस टाइप से कर सकते हैं, बहुत ईजी मेथड है। और ये सभी को जैसे मैंने आपको बताया है एक एक करके जो है फेविबॉन्ड से ही चिपका रहा हूँ। आप चाहे तो सुई और धागे से भी इसको अटैच कर सकते हैं इसके अंदर। तो वो प्रोसेस बहुत लंबा जाता है, इस वजह से मैंने फटाफट से इसको पेस्ट कर दिया। हमारी पोशाक जो है हम बोल सकते हैं बन के रेडी है। ऊपर साइड में जो है हमको थोड़ा सा चोली के बीच वाले हिस्से में स्टिच लगाना है यहाँ पे, और जो ऊपर वाला हिस्सा है ना चोली ये ड्रेस का, वो भी मैंने यहाँ पे सिल दिया है, आप देख सकते हैं। इस टाइप से यहाँ पे एक सिलाई लगाई है और यहाँ पे भी चोली के सामने साइड में सिलाई लगानी है, तो जिससे कि इसका फिनिशिंग काफ़ी अच्छा आएगा। अभी हम इसके ऊपर कुछ मोती लगा देते हैं। तो जैसे आप देख सकते हैं कि एक एक मोती मैं सबके ऊपर ऐसे लगा रहा हूँ, तो ग्लू से ही मैं मोती चिपका रहा हूँ। आप चाहे तो सुई और धागे से भी इसको कर सकते हैं। बस हमारी पोशाक बन के तैयार है। आपको कैसे लगे कमेंट करके बताना बिल्कुल भी ना भूले, और साथ ही साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल भी ना भूले। एक वीडियो शूट करने में, एडिट करने में और आप सभी के साथ में अपलोड करने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है। तो थैंक यू सो मच इस वीडियो को पूरा देखने के लिए और आप सभी का धन्यवाद। राधे राधे, हरे कृष्णा।